हाय गाइस, चलिए जानते हैं आज महाभारत काल से अब तक जीवित व्यक्ति के बारे में। महाभारत काल का एक व्यक्ति जिसके बारे में यह माना जाता है कि वह आज भी जिंदा है, इस व्यक्ति का नाम है अश्वत्थामा। यह कौरव और पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र था। इसने महाभारत के युद्ध में कौरवों की ओर से युद्ध किया था, लेकिन अपनी एक गलती के कारण इसे एक ऐसा श्राप मिला जिसके कारण यह दुनिया खत्म होने तक जीवित रहेगा और भटकेगा। अश्वत्थामा का जन्म द्वापर युग में हुआ था। इसके पिता के नाम द्रोणाचार्य और माता का नाम कृपी था। द्रोणाचार्य को लंबे समय तक कोई पुत्र प्राप्ति नहीं हुई तो वे भटकते भटकते हिमाचल के वादियों में पहुंच गए और वहां उनके तपेश्वर महादेव की पूजा की। पूजा अर्चना से भगवान शिव से पुत्र रत्न प्राप्ति का वर प्राप्त किया, जिसके कुछ दिन बाद उसको एक पुत्र प्राप्त हुआ, जिसने जन्म लेते ही अश्व की तरह गर्जन की और आकाशवाणी हुई कि इसका नाम अश्वत्थामा होगा, क्योंकि उसकी गर्जन से चारों दिशाएं गूंज उठी थी। अश्वत्थामा के जन्म के बाद द्रोणाचार्य की आर्थिक स्थिति बहुत ही दयनीय हो गई थी। उसके घर पीने तक दूध तथा खाने को अन्न तक नहीं था। अंत में द्रोणाचार्य ने हस्तिनापुर जाने का निश्चय किया और वहां आकर उसने कौरवों और पांडवों को शस्त्र और शास्त्र विद्या सिखलाई तथा इनके साथ ही अश्वत्थामा को भी पढ़ाया। अश्वत्थामा को दुनिया खत्म होने तक भटकने का श्राप देने वाले भगवान श्री कृष्ण थे। यह श्राप श्री कृष्ण ने इसलिए दिया क्योंकि इसने पांडव पुत्र की हत्या उस समय की जब वह सो रहे थे। इसने ब्रह्म अस्त्र से उत्तरा के गर्भ को भी नष्ट कर दिया था। गर्भ में पल रहे शिशु की हत्या से क्रोधित होकर श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा को भयानक श्राप दिया। अश्वत्थामा के इस घोर पाप का एक अनुसूचित लेकिन एक बड़ा कारण था। महाभारत के युद्ध में द्रोणाचार्य का वध करने के लिए पांडवों ने झूठी अफवाह फैला दी कि अश्वत्थामा मर चुका है। इससे द्रोणाचार्य शोक में डूब गए और पांडवों ने मौका देखकर द्रोणाचार्य का वध कर दिया। अपने पिता की छल से हुई हत्या का बदला लेने के लिए अश्वत्थामा ने पांडव पुत्रों की हत्या की श्राप के कारण सिर पर घाव लिए यहाँ वहाँ भटक रहा है अश्वत्थामा। पांडवों की हत्या के बाद जब अश्वत्थामा भागा तब भीम ने उसका पीछा किया और अष्टभा क्षेत्र जो वर्तमान में गुजरात और महाराष्ट्र के सीमा के पास स्थित है, यहाँ दोनों के बीच गदा युद्ध हुआ। यहाँ भीम की गदा जमीन से टकराने के कारण एक कुंड बन गया है। पास ही में अश्वत्थामा कुंड भी है। यहाँ के लोग मानते हैं कि आज भी रात के समय अश्वत्थामा मार्ग से भटके हुए लोगों को रास्ता दिखाता है। द्रोण नगरी में स्थित टपेश्वर स्वयंभू शिवलिंग महर्षि द्रोणाचार्य के सिर्फ तपस्थली मानी जाती है। यही गरीबी के कारण दूध नहीं मिलने पर अश्वत्थामा ने भगवान से दूध प्राप्ति के लिए छह माह तक कठोर तपस्या की थी। अश्वत्थामा की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान ने उन्हें दूध प्राप्ति का आशीर्वाद दिया और पहली बार अश्वत्थामा ने दूध का स्वाद चखा। अश्वत्थामा के बारे में इतनी बात जानने के बाद आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि अश्वत्थामा का नाम कैसे पड़ा। इसकी एक बड़ी रोचक कथा है। अश्वत्थामा ने जब जन्म लिया था तब उसने अश्व के समान घोर शब्द किया। इसके बाद आकाशवाणी हुई कि यह बालक अश्वत्थामा के नाम से प्रसिद्ध होगा। अश्वत्थामा के सिर पर जन्म से ही एक मणि मौजूद था। द्रौपदी ने अर्जुन की प्रार्थना पर गुरुपुत्र को प्राण दान दे दिया, लेकिन सजा के तौर पर मणि छीन लिया और उसके बाल काट लिए। उन दिनों बाल काट लेने का मतलब मृत्यु दंड माना जाता था। मध्य प्रदेश में महू के करीब 12 किलोमीटर दूर स्थित विंध्याचल की पहाड़ियों पर खोदरा महादेव विराजमान है। माना जाता है कि यह अश्वत्थामा की तपस्थली है। ऐसी मान्यता है कि आज भी अश्वत्थामा यहाँ आते हैं। महाभारत युद्ध समाप्त होने के बाद कौरवों की ओर से सिर्फ तीन योद्धा बचे थे, कृपा, कृतवर्मा और अश्वत्थामा। कृप हस्तिनापुर चले आए और कृतवर्मा द्वारिका। श्राप से दुखी अश्वत्थामा को व्यास मुनि ने शरण दिया। मध्य प्रदेश, उड़ीसा और उत्तराखंड के वनों में आज भी अश्वत्थामा को देखे जाने का चर्चाएं आती रहती है। मध्य प्रदेश के असीरगढ़ के किले में एक प्राचीन शिव मंदिर है। इस मंदिर में हर दिन कौन गुलाल और फूल अर्पित करके चला जाता है, यह एक रहस्य है। ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर तक आने का एक गुप्त रास्ता है जिससे अश्वत्थामा आकर यहाँ शिव जी का पूजा कर जाता है। तब से लेकर अश्वत्थामा आज तक इस पृथ्वी पर घूम रहे हैं। जगह-जगह उनको देखे जाने का किस्से सुनने को मिलते हैं। कहा जाता है कि मध्य प्रदेश के बुरहानपुर शहर से 20 किलोमीटर दूर असीरगढ़ का किला है। इस किले में स्थित शिव मंदिर में अश्वत्थामा को पूजा करते हुए देखा गया है। लोग का कहना है कि अश्वत्थामा आज भी इस मंदिर में पूजा करने आता है। अश्वत्थामा पूजा करने से पहले किले में स्थित तालाब में पहले नहाते हैं। अश्वत्थामा मध्य प्रदेश के जबलपुर शहर के गौरी घाट नर्मदा नदी के किनारे भी देखे जाने का उल्लेख मिलता है। लोगों का कहना है कि वे यहाँ अपने माथे से निकल रहे रक्त के दर्द से कराहते हैं तथा स्थानीय लोगों से वे तेल और हल्दी मांगते हैं। वहाँ लगाने के लिए इनको मध्य प्रदेश के जंगलों में भी भटकते हुए देखा गया। आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।